हेलो दोस्तों वेलकम तो आवर यूट्यूब चैनल की बाइट जीरो फाइब ते जी में तो पता है कि अपा एटीटी केडर दिया उनाट सो च्रानवे पोस्ट आ जो दा जो इस्तियार यारी है ठीक है उस ना रेटेड अपा मैदी सिरी शिरू किती है जिस दा चैप्टर चल गल्ला है जो आपनों सामनों सोलो करने वेचे हलब करनी है वह अपा कर रहे है ठीक है पिछे अपा इस दिया चार वीडियो अपलोड कार चुक्क है वीद डिटेल एक एक चीज आपनों पूरे एक्स्प्लानेशनल समझाईए यह ठीक है तुस्यों साधिया वीडियो देख पढ़हा था सी दा आज आप पढ़ांगे रोंबउस रों बस की है ठीक है है ञांद केंदे सन चत्र-पूज है ठीक है जिन Ó अ वह रिक्टैंगल तो मलनो आइच तो ठीक है इसे तरह जो रोंबस है ठीक है इस रोंबस वर्ग तो मलनो स्केर तो बनी हैं स्केर सार्याना नाइंटीडिगे क्समान पाव चार पजमा बर판 hunk ठीक है तो चतरपुज जिट यहां सारियां पजामा समान पाव की चारहव पजामा की ओन बराबर होन उसनु पजातरपुज मन रॉमबस कें दियां ठीक है सम चतर पुझ वेच जड़े विकर्ण मतलब डाइगनल हुंदे है ठीक है एक दुझे नूँ सामकों ते दुपाजीद कर दियान ठीक है हूं देखो इस की कहरे है और इन दी फर्क है जड़े जो आपा वर्ग पड़या सी उन दे वेच की है गासी की चतर पुझे विक रोंबस दे डाइगनल है वो ब्राबर नहीं हुंदे ठीक है इन दे डाइगनल ब्राबबा से वर्ग ते रोंबस दे विच आई फरक है स्केर ते रोंबस दे विच इन जो डाइगनल है ओ किया है बाइसक्ट कर दे आन 90 डिगरी ते ठीक है बट वर्ग दे जो जो स्केर दे डाइगेनल ओ इकवल उन्दे यह थे रोंबस ते डाइगेनल इकवल नहीं हुन्दे ठीक है इन्ने वी जो अमनों सामनों ओले कोन ओपजिट जीड़े एंगल उन्दे मलों A दे C यह थे B दे D यह ठीक है ओपजिट अंगल मलों ब्राब्बर होंगे थे दो लाग में कोन बड़ी होएगा ठीक है तानुमें डिटेल चे उन सम्झाना जो आपा डैफिनेशन हो पड़ी है ठीक है उस दे कोडिंगे देखो आपके ने रोंबस बरे पाट रहे हैं ठीक है ठीक है रोंबस त्विच की है रोंबस थोड़ी जी टिल्ट वरगता सिद्धा बनना ठीक है हो इसटीप दीजी टिल्ट शेप चे बनेंगी वरभर होने आपने हैं वन साइड को इसकाल ने रोंबस ठीक है ऑल साइड इक वल इसकाल देखो अननों बश्यक्ती एक तीक है जो बिकरने एक दूजन 90डिकरी देखो ए और सी जो भी करना पाँ रो कारे हैं दो डी और भी ठीक है काली बीद अंदसी ए 90डिकरी के कर देनू बाइसक्ट कर दे ठीक है बट केंद है कि पर यह ब्राब्बर नहीं होने कि ठीक है केने जिमें डीवन ते डीटू ठीक है एक द डाइगनल फर्स्ट आ डीवन है ठीक है डीटू है डीटू है डीवन दीटू एक दूजन नाइनटी डिगरी थे सम्दू पाजित कर दियान मालों बाइसक्ट कर दियान बाट तो डीवन डीटू एकवल नहीं होने ठीक है ए पॉइंट नूमबर दो है अगी केंदा है कि इ एंगल ए इस्टैण ट्यागल संद ठीक है ठीक है अगल डीटू एंगल बीट ठीक है इनदे ओपजित अंगल की इनदे है इकवल हूंद है फोर्थ पॉइंट की कह रहा है कि है जरी कि आम ढ़ेखने को ब्राबर हूंद है इनने दी लाग में को ना जोड बानने ती लाग म अंगल बने या थि इस दुनना था सम किनना होएगा 180 डिगरी होएगा ठीक है इस तरह एंगल B थि एंगल C V 180 ए अगल A प्लस एंगल B V 180 एंगल D प्लस एंगल C V 180 ठीक है अग्य देखो अग्य अब पढ़ांगे ट्रेपिजम बरे ठीक हैं ट्रेपिजय जनुस्तार पुज केंदियान ठीक है ट्रेपिजम बरे आपड़ डैफिनेशन पढ़तियां की लिख जिस चतर पुज वेच पुज्चामसमानंतर ना होन हुँसनुस्तार पुज्च करना दी लंबाई जडे करन होंदे अविकार निन कहने हैं बारे कोई सबांध नहीं हुंदा पाविकारन मेशा बराबर नहीं हुंदे जा जिस चतर पुझ वेच शिर एक पुजामा दा जूडा समानतर होवे समानतर होवे उसनों सामलाम चतर पुझ गेंदे जाने हां किस तरह देखो ट्रापीजम दी फिगर बना मांगे समलाम चतर पुझ गेंदे समलाम चतर पुझ केड़ी हुंदी है ठीक है तन दस्तियां जिस से देखो अपर लाब फिगर बनाने हैं फिर तन फिगर तो वदिय समझा जेगा ठीक है अफिकर रहें ठीक है होन देखो आ साइड है एसी और बीड़ी यह दुन्यों की समानतर नहीं है क्योंकि जिए इन्हों आप अग्गे वदावांगे इस देखो राफ वदा रहें हैं ठीक है ते कि जी कि पर्ला किद्ध याद रखना है इन्हों गीस है इस दिए टो में होनदा कि नटी कि जो न वमीज़ने रहें ऑन इस दृटन है एक यूड़ा स्मानतर है त्रापिजम दियां और ऑपोजिट जनियों पुझामा उन्दीयां समांतर हुंदियां ट्रेपीजम ना की समझी है इन्ना इसी ट्रापिजम बारे इंपोर्टन्ट फैक्ट्ट है जो तुसी त्यान वेच रखने है इस तो तुसी ड्रेक्टी कोस्टन नूँ चेक कर सकते हैं कि वह स्टेटमेंट सही है जिके गल्ब तासर है ठीक है उन तुसी तानुसाब नूँ सही देख रहाएगा ठीक है पहले आपा स्टेटमेंट पंज ठीक है उनन सबंदी इंपोर्टेड फैक्ट्स है जो तुसी नॉट करने अपनी नॉट्बुक ते इस तो तुसी जाजिकार सकते है कि कोस्चन देवेचे जो नहने स्टेटमेंट दिती हो सही है कि गल्द है ठीक है तानुमन आल एक्स्प्लेइन महीं कर दूंगा ओं एक चतर बुझे एक आई तो एगी रिक्टैंगल होगी इफिजिकर इस ओपजीट साइट्स है उन तर में बना आगे अगे देखा देनना इत्थे आरेक्टैंगल होगी ठीक है कि एनदा कि एकवाडिक लेटर रिक्टैंगल इफिट्स ओपजीट साइट्स और एक्कोल अ टो गई गा इक्तेंग्ल होएगा ठीक है आइ इंप्न फैक्ट्स है तुसरी अधी नॉट करने करने हां ठीक है अगला इक्क्षक देखोगी है तिशया काद्डी लेटर इस गेर तेके कई थे quadrilateral higher, square हो गा, बर्ग हो एगा, ठीक है, अनुब अवर साइड़ हो गाउने है, ठीक है, कैना quadrilateral is square, इफ इट साइड़, देखवा, सारिया साइड़ की होनगे, equal and it is diagonal, त्यों ती डाइगनल की होनगे? equal हो गई, ठीक है, diagonal की होनगे? equal हो गाउने, स्केर होएगा अगे केंदा इक वाडिलेट इसे प्रेलो ग्राम प्रेलो ग्राम तम दस्या सीगी समानतर चतर पुझ ठीक है इफ इटस ओपोजिट साइड जार एको ठीक हो ठीक है आदेखो इस तरह थोरी टिल्ट बनेंगी प्रेलो ग्राम ठीक है एक रिक्टैंगल तो बन प्रेलो ग्राम एक वाडिलेट एक समानतर चतर पुझ ठीक है बट नोट ए रिक्टैंगल हों देखो आई इंबॉर्टन फैक्ट्स है त्यान ना देखे हो के नहीं क्वाडिलेट एक प्रेलो ग्राम ता है पर वो रिक्टैंगल नहीं है कदो इफ जे ओपोजिट साइड़ आर इकवल दिखो आप बनाती एक कर आप कर ना तिकर ऑन देखे में बट एक रेक रिक्टैंगल नहीं है इस एक टरइवाडेट एक कल बाट दा डाइगंडर ना नौट एक करफे है जदो डाइगनल इक्वल ना होंगे ठीक है आ दोनों मलों D1 not is equal to D2 जदो डाइगनल इक्वल ना होंगे ओ प्रेल्ड प्रेल्लोग्राम होएगी रिक्टेंगल नहीं कि रिक्टेंगल दी की शर्त हुंदी यांदा की फैक्ट हुंदा है कि ओंदी ओपजिट साइड जो इकल ह अधिया ते डाइगनल भी एक्वल होंदी है ठीक है अब जे देखो केंदा है क्वाडिलेटर इजे रोंबस होएगी उस केर नहीं होएगी कदों केंदा है इफ जे साइड्स आउल साइड्स आर इक्वल बाट दाइगनल आर नोट इक्वल उन्तु सी ना चे डिफरेंस बह याद राक्के अपहा एक अपहा दा सक दे हैं कि अन्ही बारे साही दास रिया के गलता है ठीक है कि नहीं काडिलेटर इजे रोंबस और रोंबस है बट नोट स्केर कदों स्केर निंहें सैर नहीं होएगी इक से आइस्थ दाba कदों हीगी फ़टों वाद होन गिया हम भड मे ठीक है किसम अगे चलते हैं अपा तुसी इनना समझ गये होगे ठीक है इनना स्क्रीन शोर्ट जो आपने तुसी पहली गालता है अब धिया प्रोपर नोट बुक बनानी है जो अपनो अगे समदे विच काम आएगी ठीक है अगे देखो अगे थोड़े एक्स्ट्रा फेक्ट जो इस चैप्टर ना रिलेटेड सी हो लखा रहे हैं इस तो बाद अपना ये चैप्टर था बेसिक जो जिनना भी समझ गप्लीट होजेगा काल तो अपा इस चैप्टर ना जिनने भी सम बनने यो अपा करांगे ठीक है एक दो वीडियो तो इसा दो टाकरस है और खेक्टर एंगल कोई वीडियो ठीक है जो भी आपा एक्सट्रा एंग्ल फाइंड करना है ओस्थी आप फार्मा ओंदेटेख्वामिल पहणन है कोई आतने कोल फिग्बर हाजी वार्फ दक ह्हाई स्केर आजे, रिक्टैंगल आजे, ट्रेंगल आजे, ठीक है, उन्दे एक्स्टीरियर एंगल आपा फाइंड करना है, तो उन्दे आपा फार्मा खील कोना है, 360 अपोन N, N की होएगी, नंबर ओफ साइड हो जान गया, ठीक है, कुछ भी हो सकत है, उन्दे आपा एक्स्टीरि कि क सारह बारी कोना जोड़ किन्ने डिग्री हना है, ठीक है, अपनों इनना पता है कि, च्छातर पुछ दे चारा कोना, 360 होंझे जा, ट्रेंगल देz异ना, ग्स्टीर नगाउंट है, ठीक है, अग्गे देखो, आगे धिक्टीर म ARDR Iremos, नंबर ओफ DAY और ओफ दार्मूल मे एन इंतु एन मैन्स 3 बैए 2 , पाम चेण ट्सकाजन होई है , कोई स्केर होजे रिक्टैंगल होजे थे नाव पड़ाइय फाइव साइड ही है , ठीक है , हेकशा गण ट्सक्स अक्टा अक्टागन 8 है ठीक है नोना गन 9 है इस तरह कोई जिन्नियां भी कोई मर्जी आपने को फिगर दित्ती होँए ठीक है कोई मर्जी पोलिगंस दित्ते होने ठीक है जिस दिया मर्जी जिन्नियां साइड होने ओंधे डाइगनल कटने होना तो आपा फार्मूला लगोन है n x n-3 टूभाई धिस फीगंटी आपने पता है फंट्र ऑउल ऐब साइड और ओस दीक होने के इंधे आपने न फंकितंग करने तो एच्वी ओफ इंथी जिए गए टूम्तो नई इन्दे किन्नी आयंगे 5 डाइगनल आयंगे, ठीक है, हेकसागन दे करने 6 into 6 minus 3 by 2, 6 into 3 by 2, 18 by 2, किन्नी आ हेकसागन दे 9 अंगल आयंगे, और 9 डाइगनल आयंगे, ठीक है, यह तुसी फार्मुला याद रखने, नम्बर ओफ डाइगनल करने था, ठीक है, आपनू फिगर बना कि देखना नी पेना, गिनना नी पेना, रखना आपनो आइंगल, ठीक है, temps इद्ता फार्मुला लगां जरगे, अंगल काट लाँगे, ठीक है, अगज़े देखो, होना आप इतीडिएर आइंगल वार्य पाटल्य, अन इंटिडियर, रेक अंटिडियर अंगल, जरेकर ए पार फार्मुलय सी जो इस टोपी के नाल चप्टर शुरु किता उसना सबंद सी ओधिए अधिए अपना आ चप्टर बेसिक जिनना विचियो सिहो कम्प्लेट हुंद ढूट दोस्तो कल आपा होने इस नाल सबंदीत जो रलेटिड है एक दो वीडियो च तेन भी बन गया है दो भी जिन्य वीडियो बनन गया आपा इस चैप्टर दे सारे साम कंप्लीट करांगे जो एकजाम दे वेच आयो है जो अगे आणगे ठीक है दोस्तो थैंक यू फॉर वाचिंग चैनल नू जिनना ने ले सब्सक्राइब नहीं किता प्लीज सब्सक्राइब कर देओ लाइक शेयर भी जरूर करना ता जो होर दोस्ता नू इस चैनल दा बैनिफिट मिल सके सो थैंक यू फॉर वाचिंग